Hello everyone, welcome to Rupa's passion world. दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ एक magical hair care tips share करने वाली हूँ। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी आप किस तरह से बहुत ही आसान तरीके से घर के सामान से अपने बालों को लंबा कर सकते हैं। अगर आपके दो मुँहे बाल है या फिर बाल टूटते झड़ते हैं, बाल बहुत ही ज़्यादा rough, dry, dull and damage है, तो किस तरह से इसे आसानी से रिपेयर कर सकते हैं और बालों को लंबा, घना, मजबूत बना सकते हैं, वो टिप्स मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। और यकीन मानिए दोस्तों, इस रेमेडी को अगर आप हफ्ते में एक बार भी यूज़ करते हैं ना, तो आपके जो दो मुँहे बाल होते हैं, जो स्प्लिट एंड की प्रॉब्लम होती है, ये सारी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। आपके बाल टूटना झड़ना बंद हो जाएगा और आपके बाल ना एकदम silky, shiny, soft and smooth बन जाएगा। और बालों का जो टेक्सचर है, जो रूखे सूखे बेजान से बाल होते हैं, वो बिल्कुल सिल्की और शाइनी बन जाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना, बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। तो इस रेमेडी के लिए हमें सबसे पहले चाहिए वैसलीन। मैंने यहाँ पर जस्ट आधा चम्मच वैसलीन ले लिया है। दोस्तों, वैसलीन हमारे बालों को हाइड्रेट करती है, नरिश करती है। और दोस्तों, बाल झड़ने का जो मुख्य कारण होता है वो ड्राइनेस होता है। इसकी वजह, ड्राइनेस की वजह से ही आपकी स्प्लिटेड हो जाती है, बाल टूटने लगते हैं, दो मुँहे बाल हो जाते हैं, बालों की जो शाइन है वो चला जाता है और रफ बन जाता है। तो वैसलीन यहाँ पर क्या करता है, बालों को शाइनी बनाता है, रफनेस को दूर करता है और स्प्लिट को भी कम करता है। नेक्स्ट हम यहाँ पर ऐड करेंगे कोकोनट ऑयल, जो आ, हर किसी के घर में अवेलेबल होता है और सबको पता है कोकोनट ऑयल बालों के लिए कितना कितना अच्छा है। नारियल तेल हमारे बालों को काला, लंबा, घना, मजबूत बनाता है, बालों की ग्रोथ में हेल्प करता है और स्कैल्प को भी ये नरिश करता है। अगर आपके स्कैल्प यानी जड़ मजबूत रहेंगे तो बाल भी मजबूत रहेंगे। इन दोनों चीज़ों को आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। आ, सर्दियों में अगर ये रेमेडी इस्तेमाल कर रहे तो कर रहे हैं तो डबल बॉयलर प्रोसेस का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आ, आसानी से कोकोनट ऑयल और वैसलीन एक साथ मिल जाता है, उसका ज़रूरत नहीं पड़ता है। नेक्स्ट इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और ये रेमेडी अगर आप आ, कुछ दिन ट्राई करेंगे ना तो आप अपने बालों में खुद ही डिफरेंस देख सकते हैं जी कि बाल पहले से ज़्यादा स्मूथ एंड सिल्की और शाइनी हो गया है। जो स्प्लिटन है वो कम हो जाएगा, आपको बाल जो बीच बीच से टूट जाते हैं वो कम हो जाएगा। नेक्स्ट इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एलोवेरा जेल। मैंने यहाँ पर एक चम्मच भर के एलोवेरा जेल ले लिया है। अब इसे भी इसके साथ बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अगर आपके बालों में डैंड्रफ है तो चाहे आप चाहे तो यहाँ पर लेमन जूस ऐड कर सकते हैं। लेमन बालों को में जो डैंड्रफ होता है उसे कम करने में मदद करता है। लेकिन मेरे बालों में बिल्कुल भी डैंड्रफ नहीं है तो मैंने यहाँ पर लेमन का इस्तेमाल नहीं किया है। तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और एक बात मैं बता दूँ, आप चाहे तो फ्रेश एलोवेरा जेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके घर में एलोवेरा की फ्रेश पत्तियाँ है तो उसे निकाल के भी आप वो जेल यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स कर लेने के बाद ये रेमेडी हमारा बन के बिल्कुल तैयार हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं इसे किस तरह से अप्लाई करना है। रेमेडी बनाना सही ढंग से बनाना जितना ज़रूरी है, एप्लीकेशन भी उतना ही ज़रूरी है। अगर आप ठीक से अप्लाई नहीं करते हैं तो रेमेडी का उतना बेस्ट रिजल्ट नहीं मिलता है। इसीलिए किस तरह से अप्लाई करना है ध्यान से देखिएगा ताकि ये जो रेमेडी है इसका आप पूरा फ़ायदा ले सके। तो दोस्तों अप्लाई करने से पहले सबसे पहले अपने बालों को टैंगल फ्री बना लेना है ताकि उसमें बिल्कुल भी टैंगल ना रहे। तो मैंने एक कॉम्ब की मदद से मेरे बालों को टैंगल फ्री कर लिया है। अब जो मिक्सचर, जो रेमेडी हमने बनाया है उसे अपने हाथों पे लीजिएगा और थोड़ा सा इस तरह से घिस लीजिएगा ताकि ये थोड़ा सा वार्म अप हो जाए, थोड़ा सा हल्का गर्म हो जाए। इससे क्या होगा, ये आपकी स्कैल्प के अंदर जाएगा, आपके जो बालों को के अंदर जाएगा, जो कि आपकी बालों को ना बहुत ही जल्दी नरिश करेगा, मॉइस्चराइज करेगा, स्प्लिट एंड को दूर करेगा, टूटना झड़ना बंद करेगा। इस तरह से आपको अपने बालों पे मसाज करना है और इसे आपके अपने स्प्लिट एंड पे भी, जहाँ पर आपका स्प्लिट एंड हो जाता है वहाँ पर भी अच्छी तरह से अप्लाई कर लेना है। इससे स्प्लिट एंड भी कम हो जाएगा, सिल्की शाइनी बन जाएंगे और बाल बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बन जाएंगे और बालों में एक शाइन आ जाएगा, ड्राइनेस ख़त्म हो जाएगा और बालों में ना एक नई जान आ जाएगी। तो अच्छी तरह से इसे आपको इस रेमेडी को देखिए मसाज करना है। और इसमें हमने ऐड किया है एलोवेरा जेल, जो कि हमारे बालों को जड़ से मजबूत बनाता है, नरिश करता है, मॉइस्चराइज करता है, बालों को हेल्दी बनाने में मदद करता है, बालों को सिल्की और शाइनी बनाता है। तो इसे अच्छी तरह से अप्लाई करने के बाद आप एक या दो घंटे बाद शैम्पू से वॉश कर लीजिए। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा डैमेज है तो आप ओवरनाइट भी इसे लगा कर रख सकते हैं। पूरी रात ये रेमेडी आपके बालों को रिपेयर करेगा, सिल्की शाइनी मैनेजेबल बनाने में मदद करेगा और सुबह उठ के आपको एक माइल्ड से शैम्पू से अपने बालों को वॉश कर लेना है। तो रेमेडी को ट्राई करना दोस्तों, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट ये आपको देगा। आपका जो स्प्लिट एंड है, जो झड़ना है या फिर टूट जाना है, उसे बहुत ही जल्द ये कम करेगा और ये आपके बालों को ना लंबा, काला, घना और मजबूत बनाने में मदद करेगा। तो शुक्रिया दोस्तों वीडियो को देखने के लिए, रेमेडी को ट्राई करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।